नमस्कार दोस्तो मैं अनुराग गोयल स्वागत करता हूं आपका Star Investor Channel में दोस्तो हमने लास्ट वीडियो में बात की थी Future Contract के बारे में आपने देखा था कि Future Contract कैसे है किस स्पेसिफिकेशन क्या होती है किस टाइप का होता है और कैसे काम करता है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए जानकारी लेकर आया हूँ आईपी और एफपी ओ के रिगाड़ी में दोस्तों बताना चाहूंगा कि जब भी आप स्टॉक मार्केट में इंवेस्ट करते हैं आपको बेसिक नौलीज होनी बहुत ज़रूरी है तो आज के इस वीडियो में हम बात करें है आईपी ओ और एफपी ओ के बारे में वीडियो शुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब को शेयर करना ना भूले ताकि आने वाली वीडियो साब तक पहुंचते रहे तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को तो दोस्तों आपको पता ही है कि IPO इनीशियल पब्लिक ओफर FPO फॉलो पब्लिक ओफर दोस्तों बहुत सारे लोगों ने नाम सुना होगा IPO, IPO, जोमेटो आईपियो, नाई का आईपियो, एल आईजी का आईपियो लेकिन क्या आपने IPO के वाले में कभी बढ़ा है कभी दोनों के डिफरेंशिस को देखा है, आपने जाना है कभी तो वही चीज ना आपको आज इस वीडियो में क्लियर करूँगा कि दोनों में डिफरेंशिस क्या है and which one is better for you तो चलिए स्नाट करते है IPO Initial Public Offer जो कंपनी फर्स टाइम स्टॉक मार्किट पे लिस्ट होने जा रही है जिस कंपनी का पहली बार शेयर मार्किट में आ रहा है लेकिन क्यों आ रहा है IPO कि जो भी कंपनी अपना मार्किट कैपिटल रेज करना चाहती है अपना मार्किट कैपिटल रेज करना चाहती है थ्रू एकुटी मार्किट तो वो IPO के थ्रू आती है अब इसके पीछे में अब्जेक्टिव क्या है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे तो IPO की बात करते हैं फॉलो पब्लिक ओफर फॉलो पब्लिक ओफर की जिस कंपनी का पहले से ही स्टॉक मार्किट में शियर लिस्टिड है जिसकी पहले से ही ट्रेडिंग हो रही है वो कंपनी अपनी और नंबर ओफ इकुटी शियर्स मार्किट में इंक्रीज कर रही है करती है FPO के थ्रू This is called FPO Number of equity shares को बढ़ाना या market से और additional capital raise करना This is the example of FPO Right IPO की जहां पर company first time stock market पर लिस्ट हो लिए है अब दो तरह के IPOs और दो तरह के FPO's market में आते हैं उसी की बात करते हैं यहां पर भी हम टाइप की बात करेंगे तो पहला है fixed price issue fixed price issue मेरी राइटी तोड़ी सी ऐसी है प्रिक्स प्राइस इशू second जो है बुक बिल्डिंग इशू दो टाइप मैंने आपको बताए आफ्पियो की बात करते हैं पहला ताइप दिल्यूटिव अब मैं आपको बताता हूं फिक्स प्राइस इशू और बुक बिल्डिंग इशू में क्या फ़रका है दिल्यूटिव और नॉन डिल्यूटिव में क्या फ़रका है फिक्स प्राइस इशू जैसा कि नाम से पता लग रहा है कि जो भी इशू कंपनी लेके आई या जो भी आईवियो लेके आई है उसको एक फिक्स प्राइस पे उन्होंने अपने इंवेस्टर्स के लिए उसके लिए एक फिक्स प्राइस उन्होंने ऑप्शन रख दिया जैसा तो उन्होंने एक फिक्स प्राइस रख लिया यहां पर आपको ज्यादा प्रता लगेगा बुक बिल्दिंग इशू क्या होते हैं जहां पर की कंपनी अपने इंवेस्टर्स को ऑप्शन डे रही है एक प्राइस बैंड दे रही है कंपनी ग्यारासो ग्यारासो दस्टर्स तो इसीज़ डिफरेंस ओफ इस इस था टू टाइप आइप इनिशियल प्लिक ओफर शिक्स प्राइस इशू और बुक बिल्दिंग इशू जो आपको आइप यूज मार्केट में मिलेंगे वो बुक बिल्दिंग इशू रहते हैं चहां पर की इन्वेस्टर्स के पास ऑप्शन रहती है या चॉइस होती है कि वो बिट्वीन प्राइस रेंज के कहीं पे भी अपना बिल्दिंग कर सकते हैं राइट चलिए दोस्तो अब बात करते हैं बूर्दिटिव एफ़्पीयों की और नॉन डिलिटिव एफ़्पीयों की सेम वेग डिलूूटिव एप्ब्यों में एक नॉन डिल्यू जो है कि प्राइस रेंज सेम वे तो वह यह टाइप दोनों सिर्फ फरक जो है नाम का अगर आप सुनेगे मार्केट में कभी डिल्यूटीव एक्पी हो आ रहे हैं तो आप कंफ्यूज मत होएं फिक्स प्राइस दे रही है कंपणी अपने शियर का इसने मत आप कषेश्न कर सकते हैं किसी भी किसी भी प्राइस पर फिरिंग कर सकते हैं डाओ जो मैं अब जो हमारी नेक्स दिस्केशन ओने वाली है वह की डिफ्रेंस क्या है कि दोनों में डिफ्रेंसिस क्या है क्योंकि यह अगर आपने जान लिया है तो आपके लिए चॉइस करना एजी हो जाएगा कि आप लगां या एक प्यूव जड़ा बेट एंट तो चलिए बात करते हैं थो सबसे पहला जो की डिफ्रेंस है वो है अब्जेक्टिव दोस्तों बताना चाहूंगा कि IPO में कंपनी का objective क्या है कंपनी मार्केट में से अपना capital रिज करना चाहिए अपने projects को complete करने के लिए कंपनी को पैसा चाहिए तो वो अपना share market में उतार के अपने market में public से पैसा इकठा करती है तो यहां पर objective हुआ कि company अपना capital रिज करना चाहती है नमबर एक, नमबर दो कि company अपने market cap को बढ़ाना चाहती है या फिर, right, IPO में company का objective क्या हो सकता है company तो already listed है stock exchange पे तो यहां पर दो चीजी intention हो सकती है company की पहनी intention यह हो सकती है कि company एक तो additional capital रिज करना चाहती है नमबर दो, दूसरा intention या objective IPO में company का यह हो सकता है कि company अपने हो सकता है debt clear करने के लिए FPO लेके आरी हो बहुत important है दोस्तों, बहुत important है क्योंकि बहुत सारी company हैं जो आज की डेट में जिनका debt जो है वो company के size से बहुत ज़दा बड़ा है तो यह आपको ध्यान रखना है इसलिए मैं key differences की बात कर रहा हूं इस video में तो आपको देखना है कि company के debts कितने हैं जब आप FPO में पैसा लगा रहे हैं company का balance sheet क्या बोलता है अब बात करते हैं performance की दोस्तो performance की जब बात करते हैं यह भी बड़ा important point है कोई भी company जब अपना नया shares market में लिक के आती है तो naturally investors को उस company की इतनी जानकारी नहीं होती वह उस जान अगर उस जानकारी को उन्हें इकठा करना है तो उन्हें उस company की बारे में काफी कुछ study करना पड़ेगा या तो company की website पर जाके या फिर social media के तुरू तो वहाँ पर company की जो performance है वह एक चोटा सा question mark रहती है कि company की performance कैसी है right FPO में अच्छी बात क्या है FPO में अच्छी बात यह है कि already company listed as stock exchange पे already लोगों का पैसा लगा हुआ हो सकता है कि जो investor उसमें पैसा लगाना चाहता हो FPO में already वह existing shareholder हो company में और अच्छा खासा मुनाफ़ा खाके बैठा हो company से right यह company ने अच्छा खासा पिछले 22 जी इस तालोप में मुनाफ़ा दिया हो company को तो वहाँ पर company की performance को evaluate करना इतना ज्यादा risky नहीं होता इतना ज्यादा complicated नहीं होता जितना complicated आपको IPO में मिलेगा देखने को तो दिस इस सेकेंड की difference नाव थार्ड की डिफ्रेंस इस वेरी वेरी मोस्त इंपोर्टन प्रोफिटिबिलिटी कि अब मुझे यह चॉइस करना है कि मुझे IPO में पैसा लगा के पाइदा है या मुझे FPO में पैसा लगा के पाइदा है बहुत जरूरी चीज़ है बहुत जरूरी डिसीजन है अब मैं आपको बताना चाहूंगा की IPO कि कंपनी नहीं आई नहीं आ रही है पहली बार भी स्टोरी है तो वह स्टार्टिंग ग्रोथ में है अभी उसे ग्रोथ करना है अभी उसका प्राइस स्टॉक का प्राइस स्टार्ट हो रहा है नए इंवेस्टर्स आ रहे हैं और पैसा लग रहा है मार्केट मार्केट से उस कंपनी में विजिस मोस्ट इंपोटन दी दूसरी चीज़ एक्प्यों अल्रेडी कंप्री चल रही है और लोगों के पैसे लगए होगा है अल्रेडी स्टॉक इतना बढ़ चुका है कि और कितना उपर जाएगा आप और हम सोचते हैं बहुत बाप 125 रुबे का मालती का शेयर 2001 में जब आई प्यों के तुरू आया था आज पचासी सो रुपे के आसपस ट्रेड कर रहा है 500 रुपे लिस्ट होता है फॉर एक्जामपल आपको तो हो सकता है लिस्टिंग के वक्त वह ग्याना सो रुपे हो जाए राइट हो सकता है आट सो रुपे खुले खूलते ही आपको वह 50 पर्सेंट का रिटन दे या आपका पैसा डबल करते तो प्रॉपिटिमिलिटी की लेकिन अच्छी बात यह है कि कंपनी की पर्फोर्मेंस यहां पर आपको पता है और यहां पर क्वेश्टन मार्क थोड़ा बना रहता है और अब्जेक्टिव एक्प्यों में कि कंपनी कहीं डैट क्लियर करने के लिए तो नहीं दे लिए और नंबर ओपिटी शीर बढ़ा कि आई पी ओ क्या है एक कितने टाइके हैं और उसमें की डिफरेंसीज इरिया क्या है मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा तो दोस्तों मेरी वीडियो लाइक करना ना मुलें शेयर करना ना मुलें और जाते हुए मैं आपसे रिक्ष्ट कि आप मेरे को कमेंट बॉक्स में जुरूर टैक करें अगर आपके आज के वीडियो से लेटिट कोई भी क्वेरीज है यह लास्ट वीडियो से लेटिट कोई भी क्वेरीज है थैंक यू सो मच थैंक यू